Hi welcome to my channel. इस वीडियो में सॉल्व करेंगे क्वेश्चन नंबर टेन। तो ध्यान दीजिएगा, if the cost price of 18 chairs be equal to selling price of 16 chairs, find the gain और Loss percent. तो 18 चेयर्स का जो कॉस्ट प्राइस है, सीपी ऑफ 18 चेयर्स, वो इक्वल है एसपी ऑफ 16 चेयर्स। तो बताना है कि Loss होगा या गेन होगा, जो भी होगा Loss या गेन होगा उसका परसेंटेज निकालना है। तो सॉल्व करते हैं। देखिए इसको सॉल्व करने के दो तरीके हैं, या तो एक्स मान के करिए या फिर वन रुपीज मान के करिए। मतलब कि एक चेयर का कॉस्ट प्राइस यदि हम वन रुपीज मान के करेंगे तब भी सॉल्व हो जाएगा, या फिर जो यहाँ पर दिया हुआ है उस पूरे को मान लीजिए कि उन दोनों का जो प्राइस है वो एक्स रुपीज है, तब भी हो जाएगा। तो हम सॉल्व करते हैं इसमें सेकेंड वाले मेथड से, मीन्स एक्स रुपीज मान करके। तो यहाँ पर पहले मान लेते हैं लेट लेट दी, अच्छा कुछ मानना नहीं है, सॉरी। <laughs> यहाँ पर सेकेंड मेथड में क्या करना है, डायरेक्ट लिख देना है कि गिवन that आपका दिया हुआ है, given that given that CP of 18 chairs is equal to दिया हुआ है, is equal to selling price of 16 chairs, means SP of 16 chairs, okay 16 chairs, ये दोनों इक्वल दिया हुआ है, ठीक है। अब इसी को मान लेंगे हम, let let CP of 18 chairs is equal to SP of 16 chairs is equal to x rupees, ठीक है। मतलब कि 18 चेयर्स का जो भी सीपी है और 16 चेयर्स का जो एसपी है, हम दोनों को मान लिए कि एक्स रुपीज, दोनों इक्वल है। अब यहाँ से क्या करेंगे, एक चेयर का सीपी निकाल लेंगे और एक चेयर का एसपी निकाल लेंगे, फिर हमारा सेम नंबर ऑफ चेयर्स का एसपी और सीपी निकल जाएगा, फिर हम सॉल्व कर सकते हैं, गेन या Loss percent निकाल सकते हैं। मतलब कि यहाँ पर हमेशा फोकस करना है कि कैसे हम सेम नंबर ऑफ चेयर्स का सीपी और एसपी निकालें। यहाँ पे अलग अलग सीपी और एसपी दिया हुआ है ना, यहाँ पर 18 चेयर्स का सीपी दिया हुआ है एक्स रुपीज और सिक्सटीन चेयर्स का यहाँ पर एसपी दिया हुआ है एक्स रुपीज। तो यहाँ पर क्या करेंगे, सीपी ऑफ 18 चेयर्स को हम पहले लिख लेंगे इसकी प्राइस एक्स रुपीज जो हमने माना था। अब यहाँ से एक चेयर का सीपी निकाल लेते हैं, it implies CP of one chair कितना हो जाएगा, x upon eighteen rupees, right. Divide कर देंगे एक्स में एटीन से। उसके बाद सिमिलरली जो है यहाँ पर, सिमिलरली सिमिलरली क्या कर सकते हैं, S P of one chair निकाल सकते हैं, S P of one chair. तो S P of one chair कैसे निकालेंगे, देखिए अब S P of 16 chairs की प्राइस कितना है, एक्स रुपीज़, तो एक्स में डिवाइड कर देंगे 16 रुपीज़ से, ठीक है। अब ये हो गया दोनों का। अब यहाँ ध्यान दीजिए, एक चेयर का सीपी मिल गया एक्स अपान एटीन रुपीज़ और एक चेयर का एसपी मिल गया एक्स अपान सिक्सटीन रुपीज़। तो एसपी और सीपी यदि मिल गया एक चेयर का, तो अब यहाँ पे Profit percent या Loss percent निकाल सकते हैं। तो कैसे पता चलेगा कि कौन सा बड़ा है कौन सा छोटा है, तो यहाँ पे कंपेयर कर लेते हैं। तो एक्स अपान एटीन है, यहाँ पर क्या है सीपी, ये आपका सीपी है, और एसपी दिया हुआ है एक्स अपान सिक्सटीन। तो यहाँ पर देखिए ये जो 18 है ये बड़ा नंबर है 16 से, और किसी बड़े नंबर से यदि डिवाइड करते हैं सेम नंबर में तो वो नंबर छोटी हो जाती है, मतलब कि एसपी बड़ा होगा सीपी से यहाँ पर, ठीक है, क्योंकि 16 जो है छोटा नंबर है, छोटे नंबर से डिवाइड करेंगे तो वो थोड़ा सा बड़ा नंबर आएगा इन कंपेरिजन टू एक बड़े नंबर से यदि डिवाइड करते हैं तो। तो यहाँ पर 18 से डिवाइड करेंगे तो छोटा नंबर ये बहुत ज़्यादा आ जाएगा इससे, ठीक है। इसलिए मैंने यहाँ समझ लिया कि एसपी क्या है, बड़ा है सीपी से, इसका मतलब कि यहाँ पर गेन परसेंट आएगा, क्योंकि जब भी एसपी ग्रेटर होता है सीपी से तो गेन होता है। तो क्लियरली यहाँ लिख सकते हैं आप, clearly clearly SP is greater than CP, so gain percent, gain percent is equal to, यहाँ फॉर्मूला होता है SP minus CP upon CP multiplied by hundred. SP कितना है, SP of one chair use करिएगा तो x upon sixteen minus x upon eighteen CP upon x upon eighteen, यहाँ भी यूज करना पड़ेगा इतना इंटू हंड्रेड इक्वल टू, यहाँ पर एलसीएम ले लेते हैं तो 18 और 16 का जो एलसीएम होगा वो कितना हो जाएगा, यहाँ पे कैलकुलेट कर लेते हैं तो हो जाएगा टू एट जा सिक्सटीन, टू नाइन जा, मतलब कि एट और नाइन आएगा फाइनली, मतलब कि नॉट नाइन एट जा सेवेंटी टू, सेवेंटी टू टू जा। तो खैर हम यहाँ पर एलसीएम के लिए हम दोनों को मल्टीप्लाई कर देंगे तब भी हो जाएगा, ठीक है। मतलब कि हम लिख सकते हैं यहाँ पर एटीन सिक्सटीन मल्टीप्लाइड बाई एटीन, मतलब ये भी एक तरह से एलसीएम के रूप में यूज कर सकते हैं। हम ये यूज करते हैं, इसको करने की जरूरत नहीं है, यहाँ पे इसको हटा दीजिए, क्योंकि आप यहाँ पे फालतू में समय पर बात करेंगे यदि यहाँ पे यूज करेंगे तो यहाँ से भी काम चल जाएगा। आप 16 से डिवाइड करते हैं 16 में तो 18 हो जाएगा, एटीन एक्स मिल जाएगा यहाँ पर, एटीन एक्स माइनस एटीन से डिवाइड करते हैं 16 मिलेगा, सिक्सटीन एक्स हो जाएगा यहाँ पे, देखिए फाइनली आसान हो गया यहाँ पर, और ये मिल जाएगा एक्स अपान एटीन, मल्टीप्लाई करना है इसमें हंड्रेड से। अब देखिए नीचे वाला एटीन से ये एटीन कैंसिल आउट हो जाएगा, ठीक है। ये ये जो है सबसे नीचे वाला इसके नीचे वाले से कट जाता है, ठीक है। या फिर आप ये समझ लो कि जो सबसे ऊपर होता है ना उससे मल्टीप्लाई करते हैं सबसे नीचे वाले इसमें, और जो बीच वाले होते हैं इसमें इसमें इन दोनों मल्टीप्लाई करते हैं और इसको सॉल्व करते हैं। तो यहाँ पर ये एटीन एटीन कैंसिल हो जाएगा और जो बचा है वो बचेगा ऊपर वाला, यहाँ पर eighteen x minus sixteen x कितना हो जाएगा, two x whole upon sixteen into यहाँ बचा है वन, तो सिक्सटीन बचा है यहाँ पर, और नीचे देखिए एक्स है तो एक्स से मल्टीप्लाई कर देंगे ऊपर, मतलब सिक्सटीन में, मतलब सिक्सटीन एक्स हो जाएगा इंटू यहाँ पे हो जाएगा हंड्रेड। अब ये देखिए एक्स एक्स कैंसिल आउट हो जाएगा, यहाँ पे टू हंड्रेड टू हो जाएगा, टू एट जा सिक्सटीन हो जाएगा, मतलब मिलेगा one upon eight into hundred, four two जा एट हो जाएगा एंड एंड फोर ट्वेंटी फाइव जो होता है, तो टू से डिवाइड करेंगे तो मिलेगा ट्वेल्व पॉइंट फाइव परसेंट। तो twelve point five percent is the required gain percent, okay, ये आपका आंसर है। तो यहाँ पर जो सॉल्व करने का जो तरीका है उसमें थोड़ा सा समझिएगा ध्यान से। जब भी आपका दिया रहेगा A upon B upon C upon D, यदि ऐसा दे दे, समझिए कि डी डी जो है बी से कैंसिल आउट हो सकता है, मतलब डी और बी में कोई कॉमन फैक्टर रहेगा तो कैंसिल आउट कर लेंगे, और जो सी है और जो ए है इसमें भी कोई कॉमन फैक्टर रहेगा तो यहाँ पे कैंसिल आउट हो जाएगा। या फिर आप इसको लिख सकते हैं इस तरीके से, डी से पहले ए में मल्टीप्लाई कर दीजिए तो मिलेगा ए इंटू डी, अपान कर लीजिए बीच वाले को मल्टीप्लाई करके जो है एक साथ रख लीजिए, मीन्स बी इंटू सी। अब यहाँ पे ऊपर नीचे कॉमन फैक्टर कुछ मिल रहा है कटाते रहिए और फिर मल्टीप्लाई करके सॉल्व कर लीजिए, ये तरीका है। तो यहाँ पर मैंने वैसे ही किया है, थोड़ा सा मैं एडवांस हूँ, थोड़ा सा बहुत ज़्यादा प्रैक्टिस कर लिया है, इसलिए इसको मैंने ऐसे कर दिया तो ये आप सॉल्व होकर ऐसे आ गया। वैसे आप समझ भी रहे होंगे यदि आप पढ़ रहे होंगे अच्छा से। ओके, thank you. तो कमेंट करिएगा ज़रूर और लाइक कर दीजिए, सब्सक्राइब कर दीजिए, शेयर कर दीजिए। Thank you so much for watching, bye.